हेलो दोस्तों, मैं prashant. आज यानी सेवन्थ ऑफ मे को अगर हम मार्केट को एनालाइज करें तो देख सकते हैं लार्ज कैप में हमें ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिला है, चाहे वो Nifty हो, bank Nifty हो या फिर finnifty हो। वहीं अगर हम मिड कैप और स्मॉल कैप पे नज़र दौड़ाएं तो यहाँ पे और ज़्यादा और और ज़बरदस्त हमें गिरावट देखने को मिला है। अब यहाँ पे क्वेश्चन रेज होता है कि ये सारा गिरावट आया क्यों है, क्या है रीजन इसके पीछे। तो चलिए इस चीज़ को हम यहाँ पे सबसे पहले फाइंड कर लेते हैं, फिर हम देखेंगे कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन यानी एट ऑफ मे के लिए हमारा ट्रेडिंग सेटअप और ट्रेडिंग स्ट्रेटजी क्या बनेगा Nifty, bank Nifty, finnifty और मिड कैप Nifty के ऊपर भी। तो आप लोगों को पता है कि अभी क्या है, क्यू फोर यानी क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ रहा है सारे कंपनी का एक एक करके आगे पीछे। और जैसा कि उम्मीद जताया गया था कि क्वार्टर फोर का रिजल्ट बेहतर नहीं रहेगा एक दो कंपनी को छोड़ के, तो मार्केट को यहाँ पे डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल रहा है। और मार्केट था कहाँ पे? मार्केट था अपने ऑल टाइम हाई लेवल पे। तो सबसे पहले वहां से एक जबरदस्त प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हुआ और कहानी प्रॉफिट बुकिंग पे ही खत्म नहीं हो गया। इसके बाद सेलर्स ने भी एंट्री करा और सेलर्स ने एंट्री करके मार्केट के क्रूशियल लेवल को ब्रेक कर दिया। और जैसे मार्केट के क्रूशियल लेवल को ब्रेक करा, बायर्स में कॉन्फिडेंस की कमी आने लग गया और बायर्स कमजोर होने लग गए। अब बायर्स में कॉन्फिडेंस की कमी आने के पीछे इलेक्शन का भी रीजन है, वोटिंग परसेंटेज का कम होना और इलेक्शन रिजल्ट डेट का नज़दीक आना, जो कि मार्केट को नर्वस कर रहा है। तो ये सब रीजन है जिस कारण से मार्केट में गिरावट आया। Nifty में अगर हम आज के मूव के ऊपर फोकस करें तो देख सकते हैं ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल था और मार्केट इसी लेवल को एज ए रेजिस्टेंस के रूप में ट्रेड किया और यहीं से गिरावट दिखाया। तो अगर आप यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड लेते या फिर पुट ऑप्शंस बाई करते तो आपको आसानी से काफी बेहतर प्रॉफिट बनाने का मौका मिलता। वहीं अगर हम bank Nifty के ऊपर फोकस करें तो यहाँ भी मार्केट रेसिस्टेंस लेवल के करीब से गिरावट दिखाया है और फिर सपोर्ट को ही ब्रेक किया है। तो कहीं पे भी अगर आप पुट ऑप्शंस बाई करते या फिर सेल साइड वाला ट्रेड लेते तो आसानी से आपको बेहतर प्रॉफिट मिल जाता। और यही हाल रहा है finnifty का, यहाँ भी आपको बिकवाली का मौका मिला है, चाहे सपोर्ट को ब्रेक करने पे हो या फिर रेजिस्टेंस के करीब से जो गिरावट आया है यहाँ पे। तो कहीं पे भी अगर आप लेवल्स को फॉलो करते हैं तो आसानी से प्रॉफिट मिल जाता है। तो चलिए अब हम Nifty के डेली चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं एट ऑफ मे को Nifty में हमारा क्या ट्रेडिंग सेटअप तैयार करना है। उसके बाद हम आएंगे bank Nifty पे, जिसका कल एक्सपायरी भी है। तो आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, मार्केट को लेके एक जबरदस्त न्यूज भी आया। सेबी ने मार्केट का जो एक्सटेंडिंग आवर्स था वो क्या था, सिक्स पी एम से नाइन पी एम तक मार्केट को Open करने के लिए प्रपोजल भेजा था एनएसई ने।
उसको सेबी ने क्या किया, उसको सेबी ने रिजेक्ट कर दिया है, बोला है कि ब्रोकर्स के तरफ से सहमति नहीं मिल पाया, एज ए रिजल्ट ये प्रपोजल रिजेक्ट कर दिया गया सेबी की तरफ से। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या सेबी ने यहाँ पे सही किया या फिर सही नहीं किया। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। तो अगर हम Nifty के डेली चार्ट पे फोकस करें तो यहाँ पे अगर आपको याद हो तो कल मैंने दो चीज़ बताया था। सबसे पहले इस कैंडल का जो लो था 22,400, ये हमारे लिए इमीडिएट सपोर्ट के रूप में काम करेगा और इसके नीचे जाने पे आपको यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड लेना था या नहीं तो पुट ऑप्शंस बाई करना था। दोनों में से कोई भी काम किए होंगे तो मार्केट प्रॉफिट देता। इसके अलावा कल क्या था, इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन किया था और बताया था जब भी इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन होता है प्रीवियस कैंडल का लो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करता है और इसका लो क्या था 22,350 का। तो अगर आप थोड़े से लेट हो जाते और 22,350 के नीचे भी बिकवाली करते तो भी आपको आसानी से अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता है। तो इसलिए मैं बोलता हूं कि हमारे वीडियो का हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट होता है और हर एक पॉइंट के बेसिस पे आप अपने लिए स्ट्रेटजी बना सकते हैं। इसलिए वीडियो को स्किप नहीं करना, विदाउट स्किप किए हुए लास्ट तक आपको देखना है। और अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें वो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। तो अब यहाँ पे दो लाइन हमने ऐड करा। ये जो ऊपर वाला लाइन है ये है आपका 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज और नीचे वाला जो लाइन है वो है आपका 50 डे सिंपल मूविंग एवरेज। तो मार्केट ने क्या करा, 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज जो इमीडिएट सपोर्ट के रूप में काम कर रहा था और पिछले कई दिनों से मार्केट इसको रिस्पेक्ट कर रहा था, उसको इसने ब्रेक कर दिया। और अभी ट्रेड कहां पे कर रहा है, अभी ये ट्रेड कर रहा है 50 डे सिंपल मूविंग एवरेज के लेवल के करीब। और अगर ये इसको तोड़ा, that means to exact इसी लेवल पे 22,300 के लेवल को ब्रेक करके अगर मार्केट नीचे गया तो मार्केट में और गिरावट देखने को मिल सकता है और प्राइस आपका अगले एक दो दिनों में 22,100 के करीब भी आ सकता है। यानी अगर हम टेक्निकल एंगल से भी एनालाइज करें तो मार्केट में जो गिरावट है वो आगे भी कंटिन्यू रह सकता है, इसके पूरे पूरे चांसेस हैं। लेकिन यहाँ पे एक और चीज पे आपको फोकस करना है, वो क्या है, वो है आपका पीसीआर यानी पुट कॉल रेशियो। Nifty का पीसीआर आपका 0.5 के करीब आ गया है, जो कि काफी लोअर साइड पे है। तो मार्केट अगर कोई भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के करीब आता है तो यहाँ पे थोड़े से रिवर्सल के पूरे पूरे चांसेस हैं और मार्केट में आपका एक तरफा गिरावट भी आया है और इस गिरावट में शॉर्ट कवरिंग अभी तक देखने को नहीं मिला है। तो यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग भी देखने को मिल सकता है। तो इसलिए अगर आप सेल कर रहे हैं तो थोड़ा सा इस चीज को ध्यान में रख के शॉर्ट आपको करना यानी सेल करना है। मार्केट में छोटा सा ही सही लेकिन एक रिवर्सल आ सकता है और वो आपको ट्रैप कर सकता है, इसलिए पीसीआर पे भी आपको नजर बना के रखना है। option चेन पे अगर हम फोकस करें तो कल क्या था, कल आपका जो रेसिस्टेंस लेवल था वो 22,600 से लेके 800 का जो रेंज था, ये हमारे लिए रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था। लेकिन अब ये रेंज आपका और नीचे साइड की तरफ शिफ्ट हो गया। अब जो यहाँ पे 500 से लेके जो 600 का जो रेंज है, ये 100 पॉइंट का रेंज है, ये हमारे लिए एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट भी आपका नीचे साइड की तरफ शिफ्ट हुआ है। अब जो सपोर्ट रेंज बन गया वो 22,000 से लेके 22,100 का रेंज आपका सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। और सबसे हाईएस्ट आपका पुट राइटिंग 22,000 के साइकोलॉजिकल लेवल पे देखने को मिल रहा है और सबसे हाईएस्ट कॉल राइटिंग 22,500 के साइकोलॉजिकल लेवल पे देखने को मिल रहा है। यानी जो हफ्ता बच गया है इस पूरे हफ्ते में मार्केट का जो रेंज रहने वाला है यही बाईस हज़ार से लेके बाईस पाँच सौ, ये पाँच सौ पॉइंट के रेंज में ओवरऑल आपका मूव करता हुआ दिख सकता है। तो चलिए अब हम Nifty के स्ट्रेटजी पे बात कर लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा कि अगर आप Nifty, bank Nifty, finnifty या किसी भी स्टॉक्स में इंट्राडे स्ट्रेटजी सीखना चाहते हैं, बेहतरीन मौका है, बिल्कुल फ्री में सीख सकते हो। कैसे फ्री में सीखेंगे? यहाँ पे हमारा इंट्राडे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी कोर्स है। ये कोर्स है आपका 3000 का, लेकिन ये आपको बिल्कुल फ्री यानी मुफ्त में मिल जाएगा। कैसे मिलेगा बिल्कुल मुफ्त में? इसके लिए आपको Zerodha, अप स्टॉक और Angel One जो इंडिया का टॉप थ्री डिस्काउंट ब्रोकरेज फर्म है, वहां पे आपको डीमेट अकाउंट Open करना होगा। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ध्यान रखना है कि अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से ट्रेडिंग और डीमेट अकाउंट Open करेंगे तभी ये सर्विसेज फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, अदरवाइज जो चार्जेस हैं वो पे करने पड़ जाएंगे। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इस ऑफर का बेनिफिट ले सकते हो। तो चलिए टॉपिक पे वापस चलते हैं। Nifty में अगर हम स्ट्रेटजी के ऊपर फोकस करें तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि अगर आपको बाई करना है तो 22,350 के ऊपर अगर प्राइस जाता है तो थोड़ा सा रिस्क लेके बाई साइड की तरफ ट्रेड लिया जा सकता है। अगर आप सेफ जाना चाहते हैं तो अगले कुछ दिन तक बाइंग आप अवॉइड कर सकते हैं। इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकला तो प्राइस अगले रेजिस्टेंस लेवल 22,415 तक जाएगा, इससे ऊपर निकला तो 485 तक। 22,000 इस लेवल तक आने के चांसेस कम है, लेकिन अगर यहाँ पे आपको मिलता है तो थोड़ा सा रिस्क लेके आपको एक बार बाइंग जरूर करना है। इमीडिएट आईटीएम वाला कॉल ऑप्शंस बाई कर सकते हैं, बेहतरीन रिवॉर्ड आपको मिल सकता है। 22,250 इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके अगर नीचे जाता है तो यहाँ पे आपको बिकवाली का जबरदस्त मौका है, आप इमीडिएट आईटीएम वाला पुट ऑप्शंस बाई कर सकते हैं, क्योंकि इसको तोड़ा तो प्राइस 22,185 तक जाएगा और इसको तोड़ा तो 22,115 तक। 22,600 इस लेवल तक अगर मार्केट जाता है तो एक ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग आएगा और एज रिजल्ट मार्केट में गिरावट आएगा, और गिरावट आता है तो इमीडिएट आईटीएम वाला पुट ऑप्शंस बाय करके बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये सारा ट्रेडिंग सेटअप तैयार करना एट ऑफ मे को Nifty में। वहीं अगर हम bank Nifty के डेली चार्ट पे फोकस करें तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं, मैंने क्या बताया था, प्रीवियस कैंडल का जो लो है वो हमारे लिए क्रूशियल सपोर्ट के रूप में काम करेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपका इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ था और प्रीवियस कैंडल का लो क्या था, ये था आपका 47,650 के करीब। तो अगर आप इस लेवल के ब्रेक होने पे भी बिकवाली करते तो आसानी से आपको एक जबरदस्त प्रॉफिट मिल जाता। अब आज इसने क्या किया, आज इसने एक और निगेटिव संकेत दिया है, जो ये आपका 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज है, इसको ब्रेक करके इसके नीचे क्लोजिंग दिया है। मतलब जो थोड़ा बहुत बायर्स में कॉन्फिडेंस बचा था वो कॉन्फिडेंस भी यहाँ पे खत्म हो गया। मतलब ये गिरावट आपका आगे भी कंटिन्यू रहने वाला है। ये नहीं, अब अगर bank Nifty 48,200 के लेवल को ब्रेक करके नीचे गया तो सबसे पहले 200 पॉइंट का तो गिरावट आपका इंट्राडे में ही आएगा और प्राइस आपका 48,000 के साइकोलॉजिकल लेवल पे आएगा। और इस लेवल को तोड़ा तो अनदर 500 से 1000 पॉइंट के गिरावट के लिए आप इस हफ्ते तैयार रहेगा, क्योंकि इसके नीचे जाने पे प्राइस आपका 47,500 से लेके 47,000 के साइकोलॉजिकल लेवल पे देखने को मिल सकते हैं। तो आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया कि bank Nifty नीचे में कहां तक जा सकता है। अब जो लोग बाई करने को तैयार है, बाई करने में रिस्क है, लेकिन स्ट्रेटजी क्या बनाना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। और ये ध्यान रखना है कि bank Nifty का भी जो पीसीआर है वो आपका 0.5 करीब है, यानी लोअर साइड करीब है। तो 48,000 के सपोर्ट करीब अगर आता है तो थोड़ा सा हमें एक रिकवरी देखने को मिल सकता है, रिवर्सल देखने को मिल सकता है। और ये रिवर्सल क्यों आ सकता है? क्योंकि मार्केट में वन साइडेड गिरावट आया है और यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग भी नहीं आया है, तो मार्केट में शॉर्ट कवरिंग के कारण भी गिरावट आ सकता है। तो इसलिए इस चीज पे भी आपको नजर बना के रखना है। बाकी इसके option चेन पे चलते हैं, देखते हैं वहां पे क्या कुछ एक्टिविटी हमें देखने को मिल रहा है। तो option चेन पे अगर हम फोकस करें तो आपका जो रेसिस्टेंस जोन बन गया वो 48,500 से लेके 48,800, ये जो 300 पॉइंट का रेंज है ये हमारे लिए अब रेसिस्टेंस जोन बन गया। और डे बाय डे रेसिस्टेंस आपका नीचे साइड की तरफ ही शिफ्ट हो रहा है और ये भी हमें ओवरऑल निगेटिव इंडिकेशन दे रहा है। सपोर्ट की अगर हम बात करें तो ये सपोर्ट टेबल भी आपका नीचे साइड की तरफ शिफ्ट हुआ है, अब आ गया है 47,800 से लेके 48,000, ये जो 200 पॉइंट का रेंज है ये हमारे लिए सपोर्ट जनरेट कर रहा है। और कल bank Nifty का एक्सपायरी भी है, तो एक्सपायरी डे स्पेशल क्या स्ट्रेटजी बनाना वो मैं आपके साथ आगे शेयर करूंगा। उससे पहले finnifty के भी डेली चार्ट को देख लेते हैं। finnifty के डेली चार्ट पे अगर हम फोकस करें तो इसने जैसे तैसे ही सही 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज को अभी तक होल्ड करा है, अभी तक ब्रेक नहीं करा है, लेकिन उम्मीद है कि इसको भी ब्रेक कर देगा, यहां पे भी गिरावट देखने को मिलेगा। और इसमें भी अगर आपको याद हो तो मैंने क्या बताया था, प्रीवियस कैंडल का लो टूटा तो मार्केट में एक जबरदस्त गिरावट आएगा और ये गिरावट आपका डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का होगा। और देखिए एग्जैक्ट आपका 200 पॉइंट के आसपास का गिरावट दिखाया। अब अगर ये 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज को तोड़ा, that means to 21,500 या फिर 485, या फिर आप चाहते हैं तो 450 का भी लेवल रख सकते हैं, जहां भी आप कंफर्टेबल है। इन सब के नीचे आया तो अनदर 100 से 150 पॉइंट का गिरावट आपका इंट्राडे में या फिर इस पूरे हफ्ते में देखने को मिल सकता है। और जो भी लोग बाई साइड की तरफ जाने को तैयार हैं, मैं आपको स्ट्रेटजी बताऊंगा, लेकिन वहां पे रिस्क है, पहले से ही मैंने अपडेट कर दिया है। तो चलिए, जो लोग मिड कैप Nifty में ट्रेड करते हैं उनके लिए क्या स्ट्रेटजी बनेगा वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। तो यहाँ भी वन साइडेड गिरावट था और मैंने बताया था 11,015 के नीचे आप यहाँ पे बिकवाली कर सकते हैं और जिन भी लोगों ने बिकवाली करा होगा मार्केट में आपको बेहतरीन प्रॉफिट मिला होगा। अब आज के लिए क्या-क्या लेवल्स है, आज के लिए भी मैं दो लेवल्स निकाल के लाया हूं। सबसे पहला है आपका 10,875 का, ये लेवल एज ए रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा और सपोर्ट की अगर हम बात करें तो ये आपका 10,815 का लेवल एज ए सपोर्ट के रूप में काम करेगा। बाइंग कब करना, मार्केट 10,875 के ऊपर जाता है तो आप यहाँ पे बाई साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं, नहीं तो इसके बीच में Open होता है और इस लेवल से रिवर्सल लेता है तो आप बाई साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। जिनको बिकवाली करना है, प्राइस अगर आपका इसके बीच में Open होता है और यहाँ से रिवर्सल लेता है तो आप सेल साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं, या नहीं तो इसके बीच में Open होके इस लेवल को ब्रेक करके नीचे जाता है जैसे आज हुआ है तो भी आप सेल साइड वाला ट्रेड ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप मिड कैप Nifty में अपने लिए स्ट्रेटजी बना सकते हैं 8 ऑफ मे को। तो चलिए अब हम देखते हैं कि bank Nifty और finnifty में हमारा स्ट्रेटजी क्या बनेगा। bank Nifty में अगर स्ट्रेटजी के ऊपर फोकस करें तो यहाँ पे क्लियरली आपको दिख रहा है कि 48,375 इस लेवल को ब्रेक करके अगर प्राइस ऊपर जाता है और जिन लोगों को रिस्क लेने में डर नहीं लगता है वो यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ से ऊपर गया तो प्राइस 48,500, इससे ऊपर गया तो 48,650। हीरो जीरो लेवल से ध्यान से देखना, तीन लेवल्स हैं, 48,000 का पहला, 48,200 का दूसरा एंड 48,400 का तीसरा। इन तीनों में से किसी पे भी आता है 11 AM to 2 PM के बीच में, तो हमें क्या करना है, जिस भी लेवल पे दिखता है उसके कॉल पुट साइड का प्रीमियम ऐड कर लेना है और अगर ये आपका 150 से नीचे है तो इसको बाई कर लेना है और यही आपका हीरो जीरो ट्रेड बनेगा। और अभी विक्स आपका हायर साइड पे है तो प्रीमियम 150 से नीचे मिलना मुश्किल है, तो 150 से 180 के बीच में भी रहता है, तो ये काम आप कर सकते हैं। वहीं अगर प्राइस आपका 48,200 इस लेवल को ब्रेक करके नीचे जाता है तो आप आसानी से सेल साइड की तरफ ले सकते हैं, यानी पुट ऑप्शंस बाइंग करना यहाँ पे आप प्रेफर कर सकते हैं, क्योंकि इसके नीचे गया तो 48,050 और 47,900 के लेवल पे जा सकता है, जहां पे सपोर्ट लेवल है। 48,800 यहाँ पे जाने के चांसेस कम है, जाता है तो एक शार्प प्रॉफिट बुकिंग आएगा और एज ए रिजल्ट मार्केट में गिरावट आएगा, और अगर गिरावट आता है तो इमीडिएट आईटीएम वाला पुट ऑप्शंस बाई करके आप बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये सारा ट्रेड हमें लेना है bank Nifty में। finnifty के ऊपर बात कर लेते हैं।
21,585 इस लेवल के ऊपर निकलता है तो जिन लोगों को रिस्क लेने से डर नहीं लगता वो यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि प्राइस यहाँ से ऊपर गया तो 21,650 एंड 715 के लेवल तक जा सकता है। 21,300 यहाँ पे एक सपोर्ट लेवल है और यहाँ भी जिन भी लोगों को रिस्क लेने से डर नहीं लगता वो इस सपोर्ट करीब बाई साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। रिस्क रिवॉर्ड काफ़ी बेहतर मिलेगा यहाँ पे आपको। 21,500 इस सपोर्ट को ब्रेक करके अगर प्राइस नीचे गया तो बिकवाली से डरना नहीं है, क्योंकि प्राइस इसके बाद 21,435 से 385 के लेवल तक जा सकता है। 21,800 यहाँ पे आता है तो एक प्रॉफिट बुकिंग जरूर आएगा और इसके कारण से मार्केट में गिरावट आता है, तो इमीडिएट आईटीएम वाला पुट ऑप्शंस बाई करके बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये सारा ट्रेड हमें लेना finnifty में 8 ऑफ मे को। तो ओवरऑल Nifty, bank Nifty और finnifty का स्ट्रेटजी क्या होगा क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। सो that's all, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।